स्वागत है एक बार फिर से आप सभी का RKR STUDY C TET point YouTube channel पे। इस चैनल के माध्यम से आप जिस टॉपिक के बारे में अध्ययन करेंगे वह टॉपिक है आपका पर्यावरण। environment के बारे में आप इस वीडियो के माध्यम से अध्ययन करने वाले हैं। आप जानेंगे इस वीडियो के माध्यम से कि हमारा पर्यावरण क्या होता है, यानी पर्यावरण किसे कहते हैं, पर्यावरण का क्या शाब्दिक अर्थ है और पर्यावरण की क्या परिभाषा हो सकती है। इन सारी बातों को आप इस वीडियो के माध्यम से कंप्लीट जानकारी को प्राप्त करने वाले हैं। जैसा कि हम सब देखते हैं कि हमारे आस पड़ोस में बहुत सारे आपको वस्तुएं मिल जाएंगी, जैसे कि आपको पेड़ पौधे से लेकर के जल से लेकर के आपको क्या है कि बहुत सारे घर हैं, बहुत सारे यातायात के संसाधन है, साधन है, जैसे बस, ट्रक इत्यादि, आपके जो है बाइक वगैरह, साइकिल, बहुत तरह के ऐसे चीज़ें आपको मिल जाएंगी जो आपके आस पड़ोस में डेली आप उसे देखते हैं। यहाँ तक कि बहुत सारे आपको ऐसे जानवर भी मिलेंगे जो आप उससे डेली मुलाकातें होती है आपकी, जैसे कुत्ता है, बिल्ली है, आपके बहुत सारे पक्षी हैं। यहाँ तक कि कहे तो हम अपने दैनिक जीवन में बहुत सारे लोगों से भी मिलते हैं। अगर मैं ऐसा कहूँ कि जो भी चीज़ें जो आप दैनिक जीवन में देख रहे हैं, जो आपके पास उपलब्ध है, जिससे आप जिससे आप घिरे हुए हैं, वो सारे चीज़ अगर पर्यावरण मैं कह दूं कि वो सारे चीज़ पर्यावरण है, तो मेरा ऐसा कहना बिल्कुल भी गलत नहीं होगा। क्यों गलत नहीं होगा इसके बारे में चलिए थोड़ा सा और जानते हैं डीप में, और पर्यावरण के अर्थ के बारे में हम लोग जानने का प्रयास करते हैं। देखिए, पर्यावरण के अगर शाब्दिक अर्थ की बात करें तो पर्यावरण जो हिंदी शब्द है यह हमारा अंग्रेजी के environment से बना है, यानी कि अंग्रेजी का environment है, इसी का हिंदी रूपांतरण आपका पर्यावरण है। और environment जो है यह हमारा फ्रेंच का शब्द से बना है, जिसका अर्थ होता है पड़ोस, यानी कि आपके जो पड़ोस में है वह आपका पर्यावरण है। यहाँ तक आपको अंग्रेजी के माध्यम से थोड़ी बातें आपको समझ में आ गई होगी। जैसे ही हम लोग इसके हिंदी अर्थ को देखेंगे आपको पूरी बातें पर्यावरण के संदर्भ में समझ में आ जाएगी। तो चलिए हम लोग जानते हैं कि पर्यावरण का हिंदी अर्थ क्या होता है, हिंदी इसका शाब्दिक अर्थ क्या निकलेगा। जैसे कि पर्यावरण के बाद अगर अर्थ की बात करेंगे आप तो पर्यावरण आपका जो शब्द है यह दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है आपका परि और दूसरा है आपका आवरण। अगर पर्यावरण की बात करेंगे तो पर्यावरण कौन कौन से शब्दों से मिलकर बना है, तो आप पाएंगे कि पर्यावरण दो शब्दों से मिलकर बना है, एक है आपका परि और दूसरा है आपका आवरण। एक एक करके अगर इसके अर्थ की बात करेंगे तो परि का मतलब होता है चारों तरफ, यानी कि आप इसे घेरा भी कह सकते हैं। परी का मतलब क्या हुआ, चारों तरफ, इसे आप घेरा भी कह सकते हैं, ठीक है। और आवरण का मतलब क्या होता है, घिरा हुआ, ठीक है। आवरण का मतलब क्या होता है, घिरा हुआ। देखिए, यानी कि आपको यहाँ पर आप देख सकते हैं कि परी का मतलब हुआ चारों तरफ और आवरण का मतलब हुआ घिरा, ठीक है। तो इस तरह से आप पाएंगे कि आपका पर्यावरण का शाब्दिक अर्थ निकल के आएगा, वो इस प्रकार से आएगा कि हम कह सकते हैं कि वे सभी वस्तुएं जिससे हम चारों तरफ से घिरे हुए रहते हैं उसे पर्यावरण कहा जाता है।
ठीक है, यानी कि हमारे जो वस्तुएं जो हमको घेर के रखा है वो सारे वस्तुएं जिससे हम घिरे हुए हैं वो सभी वस्तुएं हमारे लिए क्या बन जाएगी, हमारे लिए पर्यावरण बन जाएगी। जैसे कि अगर एक इंसान की बात करेंगे, जैसे हम सपोज कीजिए कि ये आप ही हैं, तो आपके दैनिक जीवन में आप बहुत सारे वस्तुओं से घिरे होते हैं। जैसे हम कहें तो आप क्या, आपके आस पड़ोस में बहुत सारे पेड़ पौधे हैं उससे घिरे हुए हैं। अगर हम कहें आप किसी न किसी घर में रहते हैं या कहीं आपको जाना होता है तो किसी न किसी संसाधन का उपयोग करते हैं, बस वगैरह का, आप उससे घिरे हुए हैं। हम कहें कि आप अपने दैनिक जीवन में बहुत सारे जानवर से प्रभावित होते हैं, जैसे आपके आस पड़ोस में कुत्ता मिल जाएंगे, गाय मिल जाएंगी, भैंस मिल जाएगी, आपको बकरी मिल जाएगी, बिल्ली मिल जाएगी। इस तरह से बहुत सारे पक्षी से भी हम घिरे हुए होते हैं जो हमारे आस पड़ोस में डेली हमको मिलते हैं। इस तरह से आप देखेंगे जहाँ पर आप वीडियो को देख रहे हैं, आप मोबाइल से भी घिरे हुए हैं जो आपके आस पड़ोस में आपके हाथ में है अभी, ठीक है। इसी तरह से आप देखेंगे कि आप जैसे कि वो हमारा सूर्य है या फिर चांद है, हमारा पृथ्वी है, हमारा पहाड़ है, जल है, ये सारे चीज़ें जिससे हम कहीं ना कहीं घिरे होते हैं। हम अपनी किताब से घिरे होते हैं, अपने कलम कॉपी इत्यादि बहुत सारे ऐसे प्रकार के वस्तु हैं जिससे हम सभी लोग घिरे होते हैं। तो ये सारे वस्तुएं हमारे लिए पर्यावरण का काम करती है। जिससे हम घिरे हुए हैं, जितने भी सारे वस्तुएं से आप घिरे होते हैं वो सारे के सारे वस्तु आपके पर्यावरण कहलाएंगे। जैसे इस इंसान के लिए ये पेड़ इसका पर्यावरण है, घर पर्यावरण है, कुत्ता पर्यावरण है, ये पक्षी पर्यावरण है, मोबाइल पर्यावरण है, सूर्य पर्यावरण है, किताब पर्यावरण है। इस तरह से बहुत सारे ऐसे और भी एग्जाम्पल हो सकते हैं जो मैं यहाँ पर इंक्लूड तो नहीं किया हूँ, लेकिन वो इसके लिए पर्यावरण बन सकते हैं। जैसे पानी, वो जिस कुर्सी पर बैठा है वो कुर्सी इसका पर्यावरण है, जिस घर में बैठा है वो घर इसका पर्यावरण है, है ना। आप कह सकते हैं मतलब वो सजीव भी होते हैं, निर्जीव भी होते हैं। इसके बारे में हम आगे बात करेंगे कि पर्यावरण के घटक कौन-कौन से होते हैं, लेकिन इस वीडियो में आप पर्यावरण और उसके अर्थ, उसके परिभाषा को जानेंगे, ठीक है। तो यहाँ तक आपको क्या पता चला कि वे सारे वस्तुएं जिससे कोई भी इंसान घिरे हुए होते हैं, जो उसके दैनिक जीवन को कहीं ना कहीं प्रभावित भी करते हैं, वे सारे वस्तुएं क्या कहलाती है, वे सारे वस्तुएं उस व्यक्ति के लिए पर्यावरण कहलाती है। अगर इसकी हम परिभाषा की बात करें, एकदम साफ शब्दों में अगर इसकी हम परिभाषा की बात करें तो हम ऐसे कह सकते हैं कि हमारे चारों तरफ का वह क्षेत्र जिससे हम घिरे हुए होते हैं, जो हमारे जीवन को यानी हमारे क्रियाओं को प्रत्यक्ष या फिर अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित भी करता है, पर्यावरण कहलाता है। यहाँ पर क्षेत्र के जगह पे आप वस्तु भी लिख सकते हैं, कह सकते हैं कि हमारे आस पड़ोस की वे सभी वस्तुएं जिससे हम घिरे हुए होते हैं, जो हमारे दैनिक जीवन को प्रत्यक्ष रूप से या फिर अप्रत्यक्ष रूप से प्रभावित करते हैं, क्या कहलाते हैं, पर्यावरण कहलाते हैं। पर्यावरण के में जो भी वस्तुएं उपस्थित रहती है वो क्या होता है कि पर्यावरण सभी परिस्थितियों का मिश्रण होता है जो किसी भी जीव के उसके प्रजाति हो, उसके विकास, उसके जीवन, उसके मृत्यु इत्यादि को प्रभावित करता है। तो यहाँ तक आपको आज इस वीडियो में समझ में आ गई होगी कि पर्यावरण किसको कहेंगे, पर्यावरण का क्या शाब्दिक अर्थ हो सकता है, क्या उसकी परिभाषा हो सकती है। तो मुझे उम्मीद है कि यह वीडियो आपको छोटा था लेकिन बहुत ज़्यादा महत्वपूर्ण आपके लिए होंगे और आपको ये अच्छे से समझ में आ गई होगी। इसी तरह के और भी वीडियो आप देखना चाहते हैं तो आप हमारे चैनल के साथ बने रहिएगा, RKR STUDY C TET point के साथ। अगर चैनल पे पहली बार आए हैं तो चैनल को लाइक करके सब्सक्राइब वाले बटन को जरूर ही प्रेस कर दीजिएगा और साथ ही साथ बेल वाले बटन को भी क्लिक कर दीजिएगा ताकि जैसे ही मैं कोई वीडियो लाऊं आपको उसका नोटिफिकेशन सबसे पहले मिलती रहे। अगर वीडियो अच्छी लगी तो अपने दोस्तों के बीच शेयर करना बिल्कुल नहीं भूलेंगे। तो इस वीडियो में इतनी ही जानकारी थी, फिर मिलते हैं अगले वीडियो में नए टॉपिक के साथ। तब तक के लिए बने रहिए हमारे channel RKR STUDY C TET point के साथ। धन्यवाद।